अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ मटन खिचड़े की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं perfect measurement and tips and trick के साथ। बहुत यम्मी डिलीशियस आपका ये khichda बनके तैयार होगा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं और हम देख लेते हैं हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होगी khichda बनाने के लिए। लेकिन मेरी हमारी रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल Rubyscookingpassion को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अब khichda बना रहे हैं तो सबसे पहले हमें एक बड़ा सा बोल चाहिए होगा और मैंने ये खिचड़े के गेहूँ लिए, किराने की दुकान पे ये आसानी से मिल जाते हैं। तो तकरीबन हम इसमें गेहूँ लेंगे 2 कप। आप चाहें तो इसमें 1 कप गेहूँ और 1 कप इसमें आप जौ भी ले सकते हो। और अगर हम मेजर करेंगे तो मैंने इसमें 400 ग्राम ये खिचड़े के गेहूँ लिए। अब इसमें हम गेहूँ में डालने वाले हैं चने की दाल। अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं 150 ग्राम चने की दाल। और चने की दाल डाल के गेहूँ और चने की दाल को अच्छे से अभी हम मिक्स कर देंगे और 3 से 4 पानी से अच्छे से वॉश करने के बाद तकरीबन हम ओवरनाइट रख देंगे दोनों ही इंग्रेडिएंट को। और अगर आपके पास में टाइम कम है तो आप 2 से 3 घंटे के लिए भी भिगा के और khichda बना सकते हो, लेकिन उसमें आपको हॉट गर्म पानी का यूज़ करना होगा। तो इस तरह से गेहूं और चने की दाल को भिगा के अभी हम रख देंगे साइड में। और दालों का भी हम मेजरमेंट देख लेते हैं। एक बड़ा सा बोल लेंगे। अब इसमें हम 50 ग्राम डालेंगे मूंग की दाल। मूंग दाल के बाद इसी में हम ऐड करने वाले हैं मसूर की दाल। तो मसूर की दाल भी मैंने इसमें 50 ग्राम ली, ये भी इसी में ट्रांसफ़र कर देंगे। और मसूर की दाल के बाद अब हमें चाहिए होगी इसमें उड़द की दाल। 50 ग्राम इसमें उड़द की दाल भी हम शामिल कर देंगे। और इसके बाद अब हमें चाहिए होंगे चावल। तो 50 ग्राम मैंने इसमें चावल भी लिए। सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी सारे इंग्रेडिएंट को हम भिगाएंगे नहीं, 10 से 15 मिनट पहले ही हम भिगा के रखेंगे सारे इंग्रेडिएंट को। गेहूं और चने की दाल को भिगा के हमने ओवरनाइट रखा था। डबल क्वांटिटी के हो गए दोनों ही इंग्रेडिएंट। अब हम चलते हैं khichda बनाना शुरू करते हैं। khichda बनाने के लिए मैंने एक बड़ा सा पतीला लिया, इसमें हमने ट्रिपल क्वांटिटी का पानी लिया। दोनों इंग्रेडिएंट इसी में डाल देंगे और 2 घंटा अच्छे से कुक कर लेंगे। 2 घंटे के बाद आइए अब हम खिचड़े को देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत अच्छे से हमारे गेहूँ इसमें गल चुके हैं, लेकिन हमने अभी 80% गलाना है गेहूँ और चने की दाल को। इसमें हमें और भी इंग्रेडिएंट ऐड करने हैं। तो फ्लेम को हाई करके 2 घंटा हमने बहुत अच्छे से कुक किया है। इसमें हमने अभी हल्दी वगैरह नहीं डाली है। तो बहुत अच्छे से अभी हम मिक्स कर देंगे। उसके बाद इसमें हम आगे के इंग्रेडिएंट डालेंगे। तो दाल चावल को भिगा के हमने 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रखा था। अब ये दाल और चावल भी डाल देंगे और अब इसमें हम पानी डालेंगे दाल और चावल के हिसाब से। तो तकरीबन हम इसमें 3 कप पानी और ऐड कर देंगे। 1 टेबल स्पून हल्दी भी इसी में ऐड कर देंगे। सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। 1 टेबल स्पून हम इसमें मिर्ची का पेस्ट भी डाल देंगे, हरी मिर्ची का पेस्ट। फ्लेम को हाई करके 10 से 15 मिनट के लिए और कुक होने देंगे। अब हम गोश्त की भी तैयारी कर लेते हैं। गोश्त बनाने के लिए मैंने यहाँ पे प्रेशर कुकर लिया है और 200 ग्राम मैंने इसमें लिया है ऑयल। अब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया तो इसमें हम डाल देंगे गोश्त।
गोश्त को मैंने बहुत अच्छे से वॉश किया तकरीबन 3 से 4 पानी से, और 1 किलोग्राम मैंने इसमें गोश्त लिया है। अब गोश्त को बहुत अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। गोश्त को इस पॉइंट पे जितना अच्छे से इसे फ्राई करते हो इसकी स्मेल ख़त्म हो जाती है। तो तकरीबन मैंने 1 से 2 मिनट अच्छे से फ्राई कर लिया और यहाँ पे देख सकते हो कम्प्लीटली गोश्त का कलर चेंज हो गया। तो इस पॉइंट पे अब इसमें हम इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालने वाले हैं 2 तेज़पत्ता। तेज़पत्ते के बाद अब इसमें हम शामिल कर देंगे 3 लौंग, और लौंग के बाद इसमें हम ऐड करने वाले हैं अदरक लहसुन का पेस्ट 3 टेबल स्पून फ्रेश। इसमें हमने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और हम इसमें धनिया का पाउडर ऐड कर देंगे 1 ½ टेबल स्पून। अब इसमें हम शामिल करने वाले हैं मिर्ची का पाउडर। तो तकरीबन 1 टेबल स्पून मैंने इसमें मिर्ची का पाउडर लिया, कश्मीरी रेड चिली का पाउडर, और 1 टेबल स्पून मैंने इसमें हल्दी का पाउडर लिया है। तो ये पाउडर मसाले भी इसी में ऐड कर देंगे। और मैंने यहाँ पे 1 टेबल स्पून लिया है मिर्ची का पेस्ट, हरी मिर्ची का पेस्ट, ये भी इसी में शामिल कर देंगे गोश्त में। और इसमें हम नमक डालेंगे, तो अभी मैं गोश्त के हिसाब से इसमें नमक शामिल कर दूँगी तकरीबन 1 ½ टेबल स्पून। और सारे ही इंग्रेडिएंट को डाल के बहुत अच्छे से इसे हम मिक्स कर देंगे। तो मैंने इसमें सारे पाउडर मसाले और हरी मिर्ची का पेस्ट वगैरह सब इसमें ऐड कर दिया, अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्लेम को हम हाई रखेंगे। अब इसमें हमने पानी शामिल नहीं किया है तो पानी भी इसमें हम डाल देंगे। तो तकरीबन हम इसमें 2 कप के करीब पानी भी ऐड कर देंगे। मैंने इसमें मटन का गोश्त लिया है, आप चाहें तो बीफ के साथ में भी बना के रेडी कर सकते हो। अब इसमें हमने प्याज वगैरह नहीं डाली थी तो हमने इसमें प्याज भी ऐड कर दी। तकरीबन 200 ग्राम मैंने ये प्याज लिए जिसको मैंने लॉन्ग स्लाइस में कट किया है। तो ये प्याज भी इसी में डाल देंगे गोश्त में। सारे इंग्रेडिएंट डाल के बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्लेम को हाई रखेंगे और प्रेशर कुकर के अभी हम लीड लगा देंगे। 3 से 4 इसमें हम प्रेशर आने देंगे। और तो ये मटन का गोश्त है तो बहुत जल्दी कुक हो जाता है, 3 से 4 प्रेशर आने देंगे। अब हम चलते हैं और khichda भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो khichda भी हमारा बहुत अच्छे से इसमें कुक हो चुका है। हमने दाल और चावल वगैरह इसमें ऐड करी थी तो सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स हो गए। अब हम विस्कर लेंगे, विस्कर की मदद से बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे सारे इंग्रेडिएंट को। इस पॉइंट पे खिचड़े को आप जितने अच्छे से मैश करते हो khichda हमारा इतना ही लजीज बन के तैयार होता है। तो यहाँ थोड़ी सी आपको मेहनत की ज़रूरत है, यहाँ थोड़ी सी आपकी मेहनत लगने वाली है, लेकिन आप यकीन करें बहुत यम्मी आपका ये khichda बन के तैयार होगा। तो तकरीबन 10 से 15 मिनट हम खिचड़े को बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे। इधर हम गोश्त भी देख लेते हैं, 3 से 4 इसमें प्रेशर आ गया और जब इसमें से प्रेशर खुद से रिलीज़ हो गया तो हम लिड निकाल देंगे। और हमने इसमें प्याज वगैरह डाली थी, प्याज को बहुत अच्छे से अभी हम मैश कर लेंगे। तो फ्लेम को हमें यहाँ पे हाई रखना है क्योंकि इसमें अभी पानी है, तो पानी को अच्छे से ड्राई होने देंगे।
और इस पॉइंट पे आप गोश्त को जितने अच्छे से भूनते हो इसमें इतनी ही अच्छी खुशबू आती है और सारे इसमें से सारी स्मेल भी रिमूव हो जाती है अदरक लहसुन की। तो इस तरह से तकरीबन हम 10 मिनट अच्छे से भून लेंगे और 10 मिनट के बाद यहाँ पे हम खिचड़े को भी देख लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो बहुत अच्छे से हमारा ये khichda मैश हो गया और इसमें अभी दाल वगैरह भी नहीं दिख रही है। तो तकरीबन 10 से 15 मिनट मैंने अच्छे से मैश किया है दो सारे ही इंग्रेडिएंट को। और इसमें अभी हमने नमक वगैरह नहीं डाला है, लेकिन अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं गोश्त। तकरीबन 10 मिनट हमने अच्छे से गोश्त को भी भून लिया था। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें भी सारे ही मसालों की। गोश्त डाल के सारे इंग्रेडिएंट को खिचड़े के साथ हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और ऊपर से हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे हरा धनिया, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। हरा धनिया आप इसमें ज़रूर से डालें। हरा धनिया डालने के बाद सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर देंगे, लेकिन अभी इसमें हमने नमक वगैरह शामिल नहीं किया है, तो नमक भी इसमें हम शामिल कर देंगे खिचड़े के हिसाब से, क्योंकि हमने गोश्त में ऑलरेडी नमक डाला है, तो इसमें हम खिचड़े के हिसाब से नमक शामिल करेंगे 1 टेबल स्पून। और इसमें हम डाल देंगे ऊपर से गरम मसाले का पाउडर 1 टेबल स्पून। कट की हुई इसमें हम हरी मिर्ची भी शामिल कर देंगे। ऊपर से आप इसमें हरी मिर्ची ज़रूर से डालें, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है कच्ची हरी मिर्ची का। और इसमें अब हम थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। प्रेशर कुकर में काफ़ी ग्रेवी लगी हुई थी, उसी में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी भी इसी में हम शामिल कर देंगे खिचड़े में। तो इस तरह से इसमें हमने सारे ही इंग्रेडिएंट डाल दिए। इंग्रेडिएंट डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम को 2 मिनट हाई करके बहुत अच्छे से कुक कर लेंगे। और 2 मिनट के बाद फिर फ्लेम को मीडियम टू हाई करके फिर खिचड़े को तकरीबन 10 से 15 मिनट और अच्छे से कुक कर लेंगे। और साथ ही साथ हम अच्छे से इसे चलाते भी रहेंगे खिचड़े को। 10 से 15 मिनट खिचड़े को अच्छे से कुक करने के बाद फिर हम इसे खिचड़े को सर्व करेंगे। जब आप खिचड़े को सर्व कर रहे हो तो धनिया, पुदीना और फ्राई प्याज के साथ में आप इसे सर्व करें, लेमन के साथ में सर्व करें। अगर आप लेमन धनिया पुदीने के साथ में सर्व नहीं करेंगे तो आपको मज़ा ही नहीं आने वाला है, इतना मज़ेदार। अब हमारा khichda बन के रेडी हो गया है। मैंने इसे सर्व किया धनिया, पुदीना, लेमन और फ्राई प्याज के साथ। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। फैमिली फ्रेंड में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताएं आपका mutton khichda कैसा बना। वीडियो देखने के लिए thank you so much. अल्लाह हाफिज़।